Hello students, welcome to abhipedia. Abhipedia के इस मंच पे बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए आज बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ हम साझा कर रहे हैं। देखिए क्या है, SSC multitasking non technical jobs हैं, जिसे आप एसएससी एमटीएस भी बोलते हैं, and havildar CBIC and CBN examination 2021 की नोटिफिकेशन आ चुकी है। देखिए हमारा लोगो वही, हमारा मंत्री की जंग जारी है, नौकरी की तैयारी है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो बच्चे चाहते हैं टेंथ प्लस टू के बाद एक अच्छी सरकारी नौकरी, तो यहाँ से आप स्टार्टअप कर सकते हैं। Because अगर छोटी उम्र में सरकारी नौकरी मिल जाए, फिर आप और अच्छी तैयारी के साथ एक बढ़िया स्टार्टअप मिल जाए तो उसके साथ आप आगे बढ़ सकते हैं। तो देखते हैं आगे आगे इंफॉर्मेशन क्या है इसके अंदर। देखिए अब dates of submission of online forms, so 22 मार्च 2022 से आप इसे भर सकते हैं और 30 अ, अप्रैल 2022 तक ये भरा जाएगा, लास्ट डेट है। बट मैं नहीं चाहूँगा किसी भी तरीके से, या abhipedia के नहीं चाहेंगे कि 30 अप्रैल तक आप कंटिन्यू रखो, आप इसको पहले ही भरें। डन। अब देखिए लास्ट अप्रैल, 30 अप्रैल रात के 11 बजे तक, ठीक है। मेकिंग ऑनलाइन फीस पेमेंट, तो लास्ट डेट जो आपकी ऑनलाइन फीस की है वो है 2 मई 2022, वही रात के 11 बजे तक। Last date and time for generation of offline challan, और अगर आप ऑफलाइन चालान भरना चाहते हैं तो उसकी भी लास्ट डेट आपको क्या दी गई है, 3/5/2022 रात के 11 बजे तक, ठीक है। ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। Generate last date for payment through bank during working hours, ये है आपकी 4/5/2022। Done. Date of window for application form correction, अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गड़बड़ है उसको ठीक कराने के लिए, <clears throat> and online payment for correction charges, या तो यह है 5/5/2022 से 9/5/2022 के बीच आप ये प्रोसेस अपना कंप्लीट करा सकते हैं। बट याद रखिए ये आपको जब करना है जब आपके पास कुछ करेक्शन हो, तो फॉर्म बिल्कुल ध्यान से भरना है, कोई भी गलती नहीं करनी है। डन। अब आपको क्या दिया, schedule for computer based exam, ये आपका है जुलाई 2022, तो हमारे पास इनफ टाइम है तैयारी के लिए, बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और date for paper two descriptive के लिए अभी पहले एग्जाम 1 होगा, उसके बाद है उसके थोड़े दिन पहले डिस्क्रिप्टिव की भी आपको बता दी जाएगी डेट। नेक्स्ट देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट वैकेंसी तो पता होनी चाहिए। देखिए tentative vacancy for post are, अगर एमटीएस की बात करोगे ये अभी बतानी है इन्होंने, will be intimated letter, कि बता देंगे कितनी है। But havildar in CBIC and CBN में क्या है, 3603 वैकेंसीज हैं, तो इसकी भी देखिए कितनी होगी अभी, जब बताएंगे फिर पता चलेगा टोटल कितनी है।
ठीक है, S S C dot N I C dot in पे भी आप पूरा पढ़ सकते हैं। देखिए अब next is age limit as on one one two thousand twenty two. The age limit for the post as per recruitment rules of various use departments are. देखिए बेसिकली 18 से 25 है, दो एक उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले के बिफोर एंड लेटर ऑन या इसके बाद नहीं होने चाहिए for M T S and havildar. Done. Department of revenue की बात की गई है इसमें 18 से 27 साल, born before two one nineteen ninety five and not later than one one zero four for havildar in CBIC department of revenue and few post of MTS. तो कुछ एमटीएस की पोस्टों के ऊपर भी लागू होती है चीज़, तो ध्यान रखिएगा, ध्यान से पेपर भरना है, ठीक है। जब फॉर्म भरेंगे तो बिल्कुल ध्यान से भरना बच्चों। नेक्स्ट is अब एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन तीस चार दो हज़ार बाईस। The qualification must have pass matriculation examination of equivalent from a recognised board, कि मैट्रिक का पास होना चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कुछ बोर्ड से होना चाहिए। डन। अब how to apply, basically इन्होंने क्या बोला, मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन। अब how to apply, applications must be submitted in online mode at the website for the commission that is ssc.nic.in. For detailed instruction please 3 and 4। ये आप एक बार ही जब इसको खोलेंगे, वैसे तो यहाँ पता चल चुके हैं, अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो ssc.nic.in पे भी आप जाके पढ़ सकते हैं। डन। चलिए अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, स्टूडेंट्स यहाँ बहुत गलतियां करते हैं। यहाँ क्या दिया हुआ है, आप in in the online application form candidate are required to upload scanned colour photograph, passport size photograph in JPEG format चाहिए, और वो 20 से 50 केबी तक का होना चाहिए, और वो 3 महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा इसका। इमेज की डायमेंशन दिए 3.5 सेंटीमीटर विड्थ और 4.5 सेंटीमीटर हाइट। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बिल्कुल फ्रंट फेस होनी चाहिए, कैप, चश्मे, अदरवाइज कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जिससे आपका फेस ढका हो। बेसिकली ये कहना चाहते हैं। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब बेटा एप्लीकेशन फीस की बात करें, फीस पेबल रुपीज हंड्रेड, सौ रुपये आपकी सिर्फ फीस है। Women candidates, candidate belonging to schedule caste यानी S C, S T, person with disabilities, ex serviceman को कोई फीस नहीं देनी है। डन। किस किस को, जो वुमेन कैंडिडेट्स हैं, आपके एस सी कैंडिडेट्स हैं, जो एस टी हैं, पी डब्ल्यू डी हैं और ई एस एम है, एक्स सर्विसमैन है, उनके लिए कोई फीस नहीं है। अब देखिए पेमेंट अब जिन्होंने करनी है वो कहाँ कहाँ से कर सकते हैं, भीम यूपीआई, नेट बैंकिंग की तरफ कर सकते हैं by using Visa, Master card, Maestro, RuPay card, debit card, through cash in SBI branch, by generation offline. Offline जो बोला गया था ना वो यही होता है, चलान ही बोलते हैं उसको एक तरह से, ठीक है।
ये बताया था आपको दो पाँच दो हज़ार बाईस की लास्ट डेट होगी, ठीक है, और चार ये भी हम डिस्कशन कर चुके हैं बच्चों। नेक्स्ट देखिए, अब स्कीम ऑफ एग्जाम क्या होगा। देखो सबसे पहले क्या होगा, the examination will consider of a computer based examination. सबसे पहले आपका एक एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड, जिसको आप पेपर वन बोलेंगे। उसके बाद PET, physical standard test only for post of havildar, havildar. तो एमटीएस के लिए आपके कोई भी फिजिकल ऐसी नहीं है, डन, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका नहीं है। और इसके बाद we have a descriptive exam, जिसका अभी नोटिफ, जिसका अभी बताना है कि कब होगा, क्लियर है। अगर, अ, देखो the schedule of examination, uh, indicate in the notice is tentative, any changes in the schedule of examination will be informed to candidates only through website of commission. इसका मतलब ये है कि बच्चों को कोई मेल नहीं आएगा, कोई पर्सनल मैसेज नहीं आएगा। अगर कोई एग्जाम में चेंज होता है तो वो S S C dot N I C dot in पे ही अपडेट किया जाएगा, आपको वहाँ टाइम टू टाइम चेक करते रहना है, क्लियर है। तो रिवैल्यूएशन रीचेकिंग का कोई यहाँ पे स्कोप ही नहीं है, डन। अब देखिए paper one computer based examination आपका आएगा कैसे। सबसे पहली बात, सब्जेक्ट क्या आएंगे, general English, general intelligent and reasoning, numerical ability and general awareness. तो ये चार आपके पार्ट होते हैं। और देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस पच्चीस होंगे और एक नंबर का एक क्वेश्चन है, पच्चीस क्वेश्चन। नेक्स्ट पच्चीस जनरल इंटेलिजेंट इंटेलिजेंस आप रीजनिंग बोलते हैं और पच्चीस ही मार्क्स है। नेक्स्ट is numerical ability पच्चीस, जिससे आप मैथ्स या Quantitative Aptitude भी बोलते हैं बच्चों। जनरल अवेयरनेस पच्चीस पच्चीस। अब देखिए एक और इसमें क्लॉज है, क्या है, ninety minutes one twenty minutes for candidate eligible for subscribe in para eight point one and eight point two, ठीक है, ध्यान रखिए। ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा, ये आपका एमसीक्यू टाइप होगा। The question will be set both in English and Hindi for part two, part three, part four. चलिए इंग्लिश को छोड़ के बाकी सब आपके बाईलैंग्वेज पेपर होने, मतलब बाईलैंग्वेज होगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज, there will be negative marking और zero point two five marks for each wrong question. So यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है स्टूडेंट्स, तो, तो जो हम बोलते हैं ना तुक्का मारना, बिल्कुल भी नहीं करना, जिसपे श्योरिटी है जो सॉल्व हो रहा है वो उसी को आपने रखना है, क्लियर है। चलिए अब पेपर टू डिस्क्रिप्टिव की बात कर लेते हैं कि डिस्क्रिप्टिव में क्या आएगा, बच्चों को पता नहीं होता है। Short essay and a letter in English और in any language include in eighth schedule of the constitution, ठीक है। सो हिंदी, इंग्लिश या और किसी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। इसमें होगा क्या, आपके पास पच्चीस पच्चीस मार्क्स की दो आएंगी लेटर या ऐसे, ठीक है। बेसिकली पैंतालीस मिनट और sixty minutes for the candidate eligible for. ये वही वाली बात है कि आप एट पॉइंट वन और एट पॉइंट टू में जो बताया गया है उनको छोड़ के सबके लिए ऑलमोस्ट पैंतालीस मिनट्स का है और पचास मार्क्स का है, ठीक है।
पेन एंड पेपर मोड होगा आपके पास, short essay and a letter in English और एनी लैंग्वेज, ठीक है। ये वही वाली सारी बात है जो मैंने आपको अभी बताई है, क्लियर है। और पेपर टू वही कर सकता है जो पेपर वन में पास होगा, क्लियर है। चलिए अब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी PET, physical standard test PST for post of havildar in CBIC and CBN. Following are the, अब देखिए ये दिया है। अब जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 1600 मीटर की वॉकिंग है 15 मिनट में, यानी पूरा करना है आपको, और फीमेल्स के लिए 20 मिनट में 1 किलोमीटर है। साइकिलिंग की बात करें तो आधे घंटे में भैया 8 किलोमीटर है, फीमेल्स की बात करें 25 मिनट में 3 किलोमीटर है, क्लियर है। अब एक और चीज़ है, cycling is not applicable for the post of havildar in DGPM and CBIC, मतलब याद रखिएगा। अब आपको हाइट वेट की बात कर लें, अब मेल की बात करें 157.5 सेंटीमीटर है, relaxable by 5 centimetre in case of Garhwal, Assam, Gorkhas and members of scheduled tribes, clear है। चेस्ट की बात करें अनएक्सपेंडेड आपके पास 76 है और मिनिमम एक्सपेंशन आपके पास है 5 सेंटीमीटर। फीमेल्स की बात करें 152 रिलैक्सेशन है 2.5, वही जो बात करेंगे हम Garhwalis, Assamese, Gorkhas, members of scheduled tribes, clear है। और वेट होना चाहिए आपका 48 के जी, 2 के जी, वही आपको जो रिलैक्सेशन की हमने बात बार बार कर रहे हैं उनके लिए, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब detail of vacancies havildar and CBIC and CBN, because अभी तक हमारे पास एमटीएस की वैकेंसी नहीं है तो मैं किसकी बात करूंगा, हवालदार इन सीबीआईसी और सीबीएन। और जैसे ही जैसे ही आपकी वैकेंसीज आएंगी एमटीएस की, हम वो भी इन्फॉर्म करेंगे, क्लियर है। तो देखिए टोटल 306 वैकेंसीज हैं। सो बेटा बढ़िया से तैयारी करनी है। अभी अगर टेंथ प्लस टू क्लियर किया है, टेंथ क्लियर किया है, तो बहुत अच्छा चांस है ये नौकरी लेने का, क्लियर है। तो जुड़े रहिए abhipedia के साथ for the latest information regarding the exam. All the best, thank you.